नमस्कार, आप देख रहे हैं प्रदेश का सबसे भरोसेमंद news channel India news Uttar Pradesh Uttarakhand और Badi Behas के साथ मैं हूं आपके साथ आयुष चित्रांश। यूपी में एक बार फिर से सियासत के गठबंधन के झूले के पैंग बढ़ने लगे हैं, क्योंकि अवध के सियासी गलियारों में इस वक्त एक फोटो तैर रही है। यह तस्वीर है AIMIM chief Asaduddin Owaisi, SBSP chief OP Rajbhar और भीम आर्मी चीफ चंद्रशेखर की। इस तस्वीर को ट्वीट किया गया है AIMIM chief Asaduddin Owaisi की तरफ से। अब इस फोटो के सामने आने के बाद एक बार फिर से यूपी में तीसरे मोर्चे की सुगबुगाहट तेज हो गई है। जन भागीदारी संकल्प मोर्चा को लेकर के अब नए कयास लग रहे हैं। ओपी राजभर शुरू से ही यूपी में तीसरा मोर्चा खड़ा करने की जुगत में लगे हैं। हालांकि इस दौरान उनकी bjp नेताओं के साथ मुलाकात तो नजदीकियां भी दिखी हैं, लेकिन सीएम योगी आदित्यनाथ के खिलाफ मोर्चा खोले ओपी राजभर bjp के साथ गठजोड़ करेंगे, इसकी उम्मीद बहुत कम है। ऐसे में बड़ा सवाल ये उठता है कि क्या 2022 में यूपी में तीसरा मोर्चा कमाल करेगा? क्या राजभर और ओवैसी और चंद्रशेखर की दोस्ती सियासी दिग्गजों का खेल बिगाड़ेगी? आज इसी पर करेंगे हम आज की Badi Behas. तो आज बहस की शुरुआत करने से पहले आइए आपको सुनवाते हैं क्या कुछ कहना है समाजवादी पार्टी, कांग्रेस और भारतीय जनता पार्टी के प्रवक्ताओं का।
अब वो देखिए मामला उनका है, वो क्या करेंगे हम नहीं बता सकते ना। हम अपनी बात बता सकते हैं कि हम क्या करेंगे। और वो आप लोग भी ड्रामा देख चुके हैं, कभी दोस्ती कभी बुराई, कभी bjp के अध्यक्ष से मिलाई तो कभी फिर बुराई और फिर दोस्ती फिर मिलाई। तो क्या कहें, 4 कदम आगे 8 कदम पीछे, अब कुछ कह नहीं सकते इस पे हम।
तरह के दल इस समय गठजोड़ बनाने की कोशिश कर रहे हैं, क्योंकि उत्तर प्रदेश में योगी आदित्यनाथ जी ने जिस तरह से उपलब्धियां हासिल की हैं, जिस तरह से किसानों के लिए, नौजवानों के लिए और महिलाओं के लिए आज उत्तर प्रदेश में लोक कल्याणकारी कार्य हुए हैं, इसकी वजह से आज किसी भी राजनीतिक दल में यह साहस नहीं है कि वो अकेले दम पर मुकाबला कर पाए। इसलिए अलग अलग प्रकार के कई समीकरण बना करके योगी जी का मुकाबला करने का प्रयास कर रहे हैं, लेकिन किसी भी तरह के गठजोड़ बनाए, उत्तर प्रदेश की जनता योगी आदित्यनाथ जी को दोबारा मुख्यमंत्री चुनने के लिए तैयार है।
उत्तर प्रदेश की पूरी जनता की उम्मीद और सिर्फ केवल उम्मीद समाजवादी पार्टी से है, बाकी लोगों से कोई वो नहीं है। हम जान रहे हैं कि हमारी सरकार बन रही है और जनता बना रही है। लोकतंत्र है, सबको अपनी बात रखने, कहने, सोचने, समझने का हक है, लेकिन जनता समझ चुकी है कि उसका भविष्य समाजवादी पार्टी के साथ ही सुरक्षित है।
तो सभी पॉलिटिकल पार्टीज को आप सुन रहे हैं। एक तरफ तो आप देख रहे हैं सत्ता पक्ष है जो कि बार बार इस बात को कह रहा है कि इस बार पिछली बार से भी ज्यादा सीटों को वो जीतकर सत्ता में वापसी करने वाले हैं, तो दूसरी तरफ मुख्य विपक्षी दल यानी कि समाजवादी पार्टी हर मंच से इस बात को कहते हुए नजर आ रहे हैं कि इस बार जनता अब फिर से अखिलेश यादव के शासनकाल को याद कर रही है और इसलिए सत्ता के अंदर वापसी उनकी होगी। इन सब के बीच में कांग्रेस लगातार अपने जनाधार को बढ़ाने के लिए, अपने पार्टी के संगठन को मजबूत करने की कवायद में लगी है और उन सब के बीच में अगर तीसरे मोर्चे की सुगबुगाहट हो रही हो तो सवाल इस बात का है कि क्या उत्तर प्रदेश के विधानसभा चुनाव में तीसरे मोर्चे को खड़ा कर पाने में ओपी राजभर, चंद्रशेखर और असदुद्दीन ओवैसी कामयाब होंगे? अगर ये तीसरा मोर्चा खड़ा हो जाता है तो फिर इसका जो इम्पैक्ट है वो अभी मौजूदा दौर की सियासत पर क्या पड़ेगा और पॉलिटिकल पार्टीज पर इसका क्या असर पड़ेगा, उत्तर प्रदेश के चुनावों में इसका क्या असर होगा, ये बेहद दिलचस्प होने वाला है। क्योंकि तीसरे मोर्चे की जो सुगबुगाहट है वो बेहद तेज होती हुई दिख रही है। एक तस्वीर जिसका जिक्र हम लोगों ने इंट्रो में भी किया, ये तस्वीर असदुद्दीन ओवैसी ने अपने ट्वीट पर जरूर शेयर की, लेकिन इस तस्वीर के मायने आप इससे समझ लें, क्योंकि चंद्रशेखर आजाद उनका साथ में शामिल होना और इसके अलावा असदुद्दीन ओवैसी और साथ में ओपी राजभर, जो कि लगातार पॉलिटिकल स्टेटमेंट उत्तर प्रदेश के चुनावों से जुड़ा हुआ देते रहे हैं। इससे पहले भी कई मंच पर आपने इन दोनों को साथ में देखा है, लेकिन अब चंद्रशेखर की भी एंट्री कहीं ना कहीं तीसरे मोर्चे को और प्रबल करती हुई दिख रही है। लेकिन तीसरे मोर्चे की सुगबुगाहट है या तीसरा मोर्चा अगर सही मायने में खड़ा हो जाता है तो फिर क्या जनता एक विकल्प के तौर पर तीसरे मोर्चे को भी देख सकती है? और अगर यहाँ से डिवीजन होता है, यहाँ से अगर उत्तर प्रदेश की जनता तीसरे मोर्चे को विकल्प के तौर पर देखती है तो फिर मौजूदा जो पार्टियां हैं उनका भविष्य क्या है, उत्तर प्रदेश के अंदर चुनावों को ये किस तरीके से मोल्ड कर पाने में कामयाब होंगे, उत्तर प्रदेश के अंदर क्या किंग मेकर की भूमिका में तीसरा मोर्चा आपको नजर आएगा या फिर सरकार बनाता हुआ दिखेगा, ये सब भविष्य में है। लेकिन हाँ, तीसरे मोर्चे ने सभी राजनीतिक पार्टियों की बेचैनी को जरूर बढ़ा दिया है, क्योंकि जिन मुद्दों को लेकर के तीसरा मोर्चा लगातार अपनी आवाज को बुलंद कर रहा है और उसमें जब दलों का सहयोग लगातार मिल रहा हो तो फिर सवाल इस बात का बनता है कि क्या ये तीसरे मोर्चे के सुगबुगाहट मौजूदा राजनीति को बदलेगी या मौजूदा राजनीति में और परेशानी अभी जो मौजूद पार्टियां हैं उनके लिए खड़ी करेगी। ये सवाल अपने आप में बेहद अहम है और आज इसी पर चर्चा करते हैं। कुछ मेहमान मेरे साथ जुड़े हैं, पहले उनका परिचय मैं आपके साथ करवा देता हूं। सौरभ किशोर जी हमारे साथ जुड़ रहे हैं, प्रवक्ता हैं भीम आर्मी के। सौरभ किशोर जी, बहुत स्वागत है आपका इस चर्चा में। साक्षी दिवाकर हमारे साथ जुड़ रहे हैं, प्रवक्ता भारतीय जनता पार्टी के। साक्षी दिवाकर जी, आपका भी स्वागत। वरुण शंकर शुक्ला हमारे साथ जुड़ रहे हैं, प्रवक्ता हैं समाजवादी पार्टी के। वरुण शंकर शुक्ला जी, आपका भी स्वागत। सचिन रावत हमारे साथ जुड़ रहे हैं, प्रवक्ता कांग्रेस पार्टी के। सचिन जी, आपका भी स्वागत। उमाशंकर राजभर हमारे साथ जुड़ रहे हैं, प्रवक्ता हैं SBSP के। उमाशंकर राजभर जी, आपका भी स्वागत। और अजय सिंह जी हमारे साथ जुड़ रहे हैं, जो कि प्रवक्ता हैं निषाद पार्टी के। अजय सिंह जी, आपका भी बहुत स्वागत है। उमाशंकर राजभर जी, आज इस चर्चा की शुरुआत मैं आपसे करूंगा, क्योंकि एक तो ट्वीट किया गया असदुद्दीन ओवैसी की तरफ से, जिसमें एक तस्वीर हम लोगों ने देखी और हंसता मुस्कुराता तीन लोगों का चेहरा उसमें साफ तौर पर नजर आ रहा है। एक तरफ असदुद्दीन ओवैसी हैं, दूसरी तरफ ओपी राजभर जी हैं और तीसरी तरफ हम लोग जब देखते हैं तो उसमें चंद्रशेखर आजाद भी हमको नजर आते हैं। क्या ये थर्ड फ्रंट की सुगबुगाहट के तौर पर इसको देखूं या इसके मैं क्या मायने समझूं, इस तस्वीर को उत्तर प्रदेश की राजनीति से जोड़कर मैं कैसे देखूं? आपका पहला रिएक्शन मैं चाहूंगा उमाशंकर जी।
आयुष जी, इस बात को ध्यान रखिए कि भागीदारी संकल्प मोर्चा जो 20 महीने से उत्तर प्रदेश में काम कर रहा है, उसका दरवाजा सपा, बसपा, चाहे चंद्रशेखर आजाद हो चाहे MIM हो, सबके लिए खुला हुआ है। केवल भाजपा उसमें नहीं होनी चाहिए। जो है हमारा जो विरोध है कि 2022 में हम भाजपा को उत्तर प्रदेश से बेदखल करेंगे, तो हम वही चाहते हैं कि हमारे मोर्चे का दरवाजा खुला हुआ है, चाहे सपा हो चाहे बसपा हो, उसके लिए आपका स्वागत है। तो आकर के भागीदारी संकल्प मोर्चा का कुनबा बढ़ा सकता है।
साक्षी जी, क्या टेंशन बढ़ाने वाला है? क्योंकि थर्ड फ्रंट को लेकर के जो सुगबुगाहट है इसको आप कैसे देखती हैं और क्या उधर से चुनौती मिलती हुई आपको दिख रही है? क्योंकि इससे पहले भी असदुद्दीन ओवैसी कह चुके हैं कि वो खुली चुनौती देते हैं और मुख्यमंत्री ने उसको स्वीकार भी किया था। कैसे देख रही हैं? अब तो तीन तीन लोगों का साथ और ये कुनबा बढ़ता हुआ भी दिख रहा है। थर्ड फ्रंट से क्या लग रहा है कि चुनौती पेश होगी? साक्षी दिवाकर जी, आप सुन पा रही मुझे?
मुझे आवाज एक्चुअली बहुत हल्की आ रही है, अभी पैच नंबर कनेक्ट नहीं हुआ है मेरा।
ठीक है, चलिए साक्षी जी मैं आपके पास वापस आऊंगा।
एक से हेलो हेलो जी, जल्दी कनेक्ट कर दीजिए, शायद मुझसे ही पूछ रहे थे।
वरुण शंकर जी का मैं रुख कर लेता हूं। वरुण शंकर जी, कैसे देखा जाए?
हाँ ओके।
वरुण शंकर जी, क्या आप सुन पा रहे हैं मुझे?
जी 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 बताइए जी।
वरुण जी, आप चूंकि समाजवादी पार्टी इस समय मुख्य विपक्षी दल के तौर पर है और आप लोग बार बार, क्योंकि अखिलेश यादव को भी हम लोग सुनते हैं या आपके पार्टी के नेताओं के बयान को जब हम लोग सुनते हैं, बार बार आप लोग कहते हैं कि समाजवादी पार्टी को ही अब उम्मीद के तौर पर उत्तर प्रदेश की जनता देख रही है, लेकिन थर्ड फ्रंट अगर मजबूत होता हुआ दिख रहा है तो क्या आपको लग रहा है कि एक चुनौती कम से कम आप लोगों के लिए भी एक बड़ी खड़ी होने वाली है, या फिर साथ भागीदारी संकल्प मोर्चा का समाजवादी के साथ भी होने वाला है?
जी जी
कैसे देखूं मैं इसको, आपका रिएक्शन चाहूंगा।
देखिए, bjp के हाथों से सत्ता फिसल रही है और एक पॉलिटिकल वैक्यूम क्रिएट हो रहा है, और जब इसकी बू चारों तरफ फैलती है तो आप देखते हैं कि कई पार्टियां हैं जो इस वैक्यूम को कवर,
जी जी, मैंने जूम का ऑडियो बंद कर दिया जी।
वरुण जी अपनी बात रखें।
इस पॉलिटिकल वैक्यूम को फिल करने के लिए आप देखते हैं अलग अलग पार्टीज हैं जो आएंगी, और क्योंकि ये लोकतंत्र है तो सबको ये अधिकार है कि वो अपनी पार्टी बनाए, वो संगठन बनाए और साथ में जुड़े। हालांकि हमने देखा था कि किस तरीके से पंचायती चुनाव में समाजवादी पार्टी निखर कर आई थी और 900 उन्होंने अपने जिला पंचायत सदस्य इधर चुने थे और भाजपा थी जो 600 के थी, तब तो कोई दूसरी पार्टी थी नहीं।
हम्म हम्म
तो केवल असल में उत्तर प्रदेश में अगर लड़ाई है तो समाजवादी वर्सेस bjp है, जिसमें bjp सेमीफाइनल हार चुकी है, उनके हाथों से सत्ता फिसल रही है और समाजवादी पार्टी फिर से आने वाली है, क्योंकि हम हर मुद्दों पर खड़े रहे हैं।
हम्म
हम 4 साल से, पिछले 5 साल से हम लोग विपक्ष के तौर पर हमने सारे मुद्दे हैं जो जनता के मुद्दे हैं, बेरोजगारी के मुद्दा है, चाहे वो वुमेन सेफ्टी हो, चाहे वो अनएम्प्लॉयमेंट हो, महंगाई हो, हर मुद्दों पर हम आगे रहे हैं।
हम्म
अब इधर हैदराबाद से कोई पार्टी आ जाए या कहीं कोई एक नई पार्टी एकदम से उमड़ के आ जाए तो ऐसे कोई थोड़ी नहीं वोट हो जाएगा। इस बार जो चुनाव होने वाला है वो मुद्दों पे होने वाला है, जमीनी मुद्दों पे होने वाला है, और समाजवादी पार्टी जनता के हर मुद्दों पर खड़ी रही है, इसलिए ये केवल समाजवादी वर्सेस bjp है।
हम्म
और जैसे माननीय अखिलेश जी ने पहले बोल दिया है कि छोटी पार्टियों का स्वागत है।
ठीक है। हम्म
हमारे साथ गठबंधन के लिए हम छोटी पार्टियों के लिए तैयार हैं। और कोई बड़ी पार्टी है, चाहे वो कांग्रेस हो,
नहीं, छोटी पार्टियों के लिए तो आप तैयार हैं, लेकिन छोटी पार्टियों का अगर गठबंधन बड़ा हो रहा हो तो फिर समाजवादी पार्टी का स्टैंड उस पर क्या है? क्या आपको लगता है कि अकेले दम पर आप लोग लड़ सकते हैं, या आपको लगता है कि इनके साथ भी अगर आपको मिल जाए या इनके साथ आप लड़ने के लिए अगर मैदान के अंदर आए तो हो सकता है कि और बड़ी जीत आप लोग हासिल कर सकते हैं? जरूरत नहीं है समाजवादी पार्टी को।
आपने बहुत बढ़िया सवाल पूछा कि अगर छोटी पार्टियां मिल मिलकर साथ में आने लगी तो उससे क्या होगा। आपने देखा था 2019 में हमने बहुत बड़ी बड़ी पार्टियों के साथ किया था, हमारा तो बहुत बड़ा गठबंधन था, उसके बाद हमारा अनुभव अच्छा नहीं रहा है और हम लोगों को जनता ने इतना प्यार नहीं दिया। इसी तरीके से जब ये छोटी पार्टियां भी आएंगी तो इनको मेहनत तो करनी पड़ेगी, लेकिन इनकी आइडियोलॉजीज डिफरेंट है। अभी तक ये नहीं पक्का हो पाया कि राजभर साहब हैं वो कहाँ जाना चाहते हैं। इनके स्टेटमेंट आप देखेंगे तो अगस्त में हर बार बदलती रही है। कभी ये स्वतंत्र देव जी के पास गए हैं, इन्होंने बोला अखिलेश जी को मुख्यमंत्री होना चाहिए, फिर कभी बोला कि कोई पिछड़े जात का कोई और भी हो जाए तो हम भाजपा को सपोर्ट करेंगे। तो अभी तक राजभर साहब ने अभी तक हमें कि उनकी
ठीक है, कंफ्यूजन है। चलिए सौरभ किशोर जी, मुकाबला सीधे तौर पर कहा जा रहा है कि समाजवादी पार्टी और भारतीय जनता पार्टी के बीच में ही आप लोग गठबंधन भले बनाएं, लेकिन मेहनत अभी बहुत करनी पड़ेगी और उस स्थिति में नहीं है कि आप लोगों को जनता उत्तर प्रदेश की चुन ले। कैसे देखूं मैं इसको?
जी देखिए आयुष जी, सबसे पहले तो हमें ये समझना पड़ेगा कि आखिर पॉलिटिक्स होती क्यों है। इस भाई पॉलिटिक्स जो है सामाजिक परिवर्तन, व्यवस्था परिवर्तन और लोगों के लिए होती है। आज जैसे अभी मैं धरने से आ रहा हूँ, वहाँ बारिश हो रही है। चंद्रशेखर भाई ने, जो हमारी पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं, एडवोकेट चंद्रशेखर आजाद जी ने कल आह्वान किया था कि 69,000 शिक्षक भर्ती घोटाले के विरोध में वो धरना प्रदर्शन जो छात्र दे रहे हैं, जिनको 2 बार लखनऊ में पीटा गया, बहनों के कपड़े फाड़े गए, बदतमीजी करी गई, भाइयों को मारा गया और कोई देखने वाला नहीं है। आप विपक्षी दलों से सवाल करिए, आप सत्ता पक्ष से सवाल करिए, हम नए हैं मगर हमारे इरादे बहुत बुलंद हैं। आज चंद्रशेखर भाई ने ऐलान कर दिया है, माननीय चंद्रशेखर आजाद जी ने ऐलान कर दिया है कि जब तक कुछ सकारात्मक परिणाम नहीं निकलेगा तब तक कि वो इको गार्डन में धरना दे रहे हैं और वो वहीं पर बैठेंगे। तो देखिए, राजनीति जो हम लोग करने के लिए आए हैं वो हम लोग सत्ता परिवर्तन के लिए नहीं करने आए हैं। सत्ता परिवर्तन एक नियम है, हम लोग आए हैं व्यवस्था परिवर्तन करने के लिए। हमारी राजनीति बहुजन हिताय बहुजन सुखाय पर है। मान्यवर काशीराम साहब, बाबा साहब डॉक्टर BR Ambedkar को आदर्श मानते हुए हम लोग उन लोगों की बात उठाने आए हैं जिनकी कोई बात नहीं कर रहा है। आप ये देखिए, 29 अप्रैल को राष्ट्रीय पिछड़ा वर्ग आयोग ने एक रिपोर्ट के तहत ये बताया कि जो आरक्षण का आरक्षण का जो घपला हुआ है 69,000 शिक्षक भर्ती में, इसको बस 2 मिनट में थोड़ा सा ब्रीफ कर दे रहा हूं।
नहीं सौरभ जी, चूंकि जो बात आप कह रहे हैं मुझे लग रहा है कि आपसे आपकी बात को आपकी पार्टी के चीफ और बेहतर बता सकते हैं।
इसमें ओवरलैपिंग का खेल हुआ है माननीय योगी जी और उनकी, हाँ एक मिनट, उसी मुद्दे नहीं,
देखिए उनके साथ हमारे सहयोगी ने खास बातचीत की है, वो अपने दर्शकों को सुनवा देते हैं।
जी जी जी।
असदुद्दीन ओवैसी और ओम प्रकाश राजभर और भीम आर्मी चीफ की मुलाकात की एक फ़ोटो सामने आई है। क्या है सियासी मायने 2022 के चुनाव को लेकर? हमारे साथ बातचीत करने के लिए भीम आर्मी के चीफ हैं, वो मौजूद से बात करेंगे। सर, क्या कुछ मुलाकात थी और क्या सियासी मायने इसके माने जाएँ?
देखिए, वो राजनीतिक दल के लोग हैं, कोई अपराधी तो नहीं है कि उनसे मुलाकात नहीं हो सकती। उत्तर प्रदेश के भविष्य को संवारने के लिए, जो उत्तर प्रदेश में तमाम तरह के घोटाले, भ्रष्टाचार, कानून व्यवस्था खत्म हो चुकी है, महंगाई, तमाम तरह की जो परेशानियां उत्तर प्रदेश में हैं, उनको ठीक करने के लिए इस सत्ता को पलटना पड़ेगा। उसके लिए एक अच्छा गठबंधन बनाने का प्रयास जो है ना वो जारी है। तो जो भी उसमें सहयोग करेगा, जो इस समझता है कि उत्तर प्रदेश की जनता पीड़ित है, उनके साथ न्याय होना चाहिए, तो वो उसका स्वागत है। तो कल मैं एक एबीपी का एक प्रोग्राम था न्यूज़ चैनल का, उसमें शामिल हुआ था। उसमें शामिल होने के बाद वहाँ उनसे मुलाकात हुई और मुलाकात में यही चर्चा हुई कि पिछड़े वर्ग के लोगों के साथ जो अन्याय अत्याचार हो रहा है, माइनॉरिटी के साथ जो अन्याय अत्याचार हो रहा है, उस पर उनका क्या रुख है। तो वो उस लड़ाई को आगे बढ़ाना चाहते हैं और हम भी बढ़ाना चाहते हैं। तो हम तो बहुजन समाज के सिपाही हैं। और ये कहा गया है कि बहुजन के 3 कप्तान, दलित, पिछड़ा और मुसलमान।
तो क्या माना जाए, भागीदारी मोर्चा जो तैयार हो रहा था उसमें आप भी शामिल हैं, आपकी पार्टी भी शामिल होगी,
जब शामिल होगी तो पूरे चिल्ला के शामिल होगी, क्योंकि छोटी मोटी बात तो नहीं है शामिल होना। और जब शामिल होगी तो पूरे प्रदेश को नहीं, देश को पता लगेगा। तो अभी तो वार्ता स्टार्ट हुई है, आगे आगे देखिए होता है क्या।
उम्मीद की जा सकती है?
हमारा प्रयास ये है कि उत्तर प्रदेश में सब लोग मिलके भारतीय जनता पार्टी को सत्ता से बेदखल करें। तो एक ऐसा मजबूत गठबंधन बनना चाहिए जिसमें सभी वर्गों के लोगों की भागीदारी हो और फिर वो भागीदारी वोट में भी तब्दील हो। तो जिन लोगों में जो समान विचारधारा के लोग हैं उनसे बात करने में कोई परेशानी नहीं है।
मोर्चा बनता है, आप इसमें शामिल होते हैं, तो नेता कौन होगा?
मैंने क्या कहा, लड़ाई नेता की है ही नहीं। मोर्चा अगर बन जाएगा तो जो नेता मोर्चा तय करेगा वही नेता होगा। मेरी लड़ाई तो उत्तर प्रदेश में सरकार को सत्ता से बेदखल करने की है, क्योंकि अगर मैं समझता हूं कि अगर ये सरकार न्याय नहीं दे सकती, झूठ बोलने वाली सरकार, सिर्फ और सिर्फ जो है ना मैनेजमेंट की सरकार। अब इलेक्शन आएगा, आप देखना, मैं आज कह रहा हूं कि चुनाव आयोग पे इतना प्रेशर किया जाएगा कि प्रधानमंत्री के दौरों के हिसाब से जो ना चुनाव चरणों में हो, मगर प्रधानमंत्री किसके पैसे पे आगे प्रचार करेंगे? वो जनता का, वो टैक्स का पैसा हमारे इस देश की जनता का है, इस प्रदेश की जनता का है, वो हमारा पैसा है। हम हर चीज़ पे जीएसटी देते हैं, उस टैक्स से जो है ना सरकार चलती है।
तो वो भाजपा के उस पर प्रचार करें, हमारे पैसे पे क्यों प्रचार कर रहे हैं? तभी तो देश बिकने के कगार पे हो गया है। आज देश की सारी सरकारी उपक्रमों को भेज के ना, उसका पीछा एजेंडा ये है कि आरक्षण व्यवस्था से जो दलित पिछड़े वर्ग के लोग कर्मचारी बन गए उनको किस तरह से निकाला जाए, कि जिस तरह से जिसके बाद इस देश में पिछड़े और दलित वर्ग के लोग गुलाम बना के और इस देश में दोबारा से मनुवाद को स्थापित किया जाए।
भीम आर्मी चीफ चंद्रशेखर, और साफ तौर पे अगर बात करें तो इसके सियासी मायने क्या है, ये तो फिलहाल 2022 का चुनाव बनाएगा, लेकिन जरूर है कि मुलाकात बहुत कुछ कहती है। Ravi Kumar, India news, Lucknow.
तो चंद्रशेखर आजाद को आपने सुना, हालांकि उन्होंने जो बात कही है उसके सियासी मायने बहुत विस्तार से आपको समझने की जरूरत है और निश्चित तौर पर इसका जो असर है वो साफ तौर पर आपको आने वाली राजनीति में देखने को मिलेगा। एक छोटे से ब्रेक के लिए यहां पर रुकेंगे, ब्रेक के बाद इस चर्चा को यहीं से आगे बढ़ाएंगे। तो ब्रेक के बाद आप सभी का स्वागत है। आज Badi Behas में चर्चा थर्ड फ्रंट की, यानी कि तीसरे मोर्चे की, जिसकी एक तस्वीर इस दिनों सामने आई है जिसको असदुद्दीन ओवैसी की तरफ से ट्वीट किया गया है। हालांकि अभी आपने चंद्रशेखर आजाद को ब्रेक पर जाने से पहले सुना था, उन्होंने कहा कि हाँ चर्चा हमारी हो रही है, लेकिन ये किस प्रारूप और किस स्वरूप में होगी उसके लिए अभी थोड़ा इंतजार और करना होगा। लेकिन अगर ये सब साथ आते हैं, थर्ड फ्रंट की सुगबुगाहट अगर तेज होती है तो क्या ये सियासी दिग्गजों का खेल बिगाड़ देगी, ये अपने आप में एक बड़ा सवाल है। उत्तर प्रदेश की राजनीति इसके साथ अगर आप जोड़ेंगे तो बेहद दिलचस्प होती हुई दिख रही है। चर्चा में एक बार फिर से वापस लौटते हैं, सभी मेहमान मेरे साथ बने हुए हैं। सचिन जी, मैं आपके पास आता हूं क्योंकि अभी हम लोग लगातार जिस पर चर्चा कर रहे हैं, वरुण जी ने एक बात बड़ी स्पष्ट तौर पर कही कि चुनाव तो उत्तर प्रदेश के अंदर समाजवादी पार्टी वर्सेस भारतीय जनता पार्टी ही है। कांग्रेस पार्टी लगातार संगठन से लेकर के अपनी सारी स्थितियों को मजबूत करने में लगी है, लेकिन उन सब के बीच में अगर थर्ड फ्रंट की सुगबुगाहट तेज हो रही हो तो कांग्रेस पार्टी का आकलन आप कैसे करेंगे कि आपके लिए भी एक बड़ी चुनौती है सचिन रावत जी, और कांग्रेस पार्टी को आप कैसे देखते हैं इन सबके बीच में सचिन जी?
देखिए आयुष जी, चुनाव होता है और लोकतंत्र के प्रारूप में जितने भी दल, जो भी व्यक्ति चुनाव लड़ने आते हैं उनका स्वागत होता है। लेकिन जिस तरह से एआईएम हो या भीम आर्मी हो, राजभर साहब हो, इनको अपनी स्थिति स्पष्ट करनी पड़ेगी, क्योंकि जिस तरह से उत्तर प्रदेश में युवा रोजगार के नाम पर लाठियां खा रहा था, तब उसकी आवाज किसने उठाई? जब उत्तर प्रदेश में दलितों का उत्पीड़न हुआ, वो कानपुर के मंगटा गांव में हो या उम्भा में आदिवासी समुदाय के साथ में हो या और जगह पे जहां पे दलितों का उत्पीड़न हुआ, तब किस पार्टी ने मुखर होकर के भारतीय जनता पार्टी के खिलाफ आवाज उठाई? तो आज तो स्थिति स्पष्ट है कि ये जो तीनों दल हैं आपस में तीसरा मोर्चा बनाए या कोई भी पार्टी बनाए या विलय कर ले, ये लोग ओटकटवा साबित हो चुके हैं, क्योंकि ये लोग भारतीय जनता पार्टी की बी टीम की तरीके काम करते हैं। जब इनको लगता है कि यहाँ पे कोई भी विपक्षी दल जीतने वाला है तो ये लोग कूद जाते हैं। पिछली बार उपचुनाव में ये हुआ, उत्तर प्रदेश में 9 उपचुनाव हुए, और उसमें एआईएम कोटकटुआ की भूमिका में थी, वो भारतीय जनता पार्टी को फायदा पहुंचाने के लिए ये लोग करते हैं।
हम्म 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 हम्म
तो आज उसी तर्ज पे राजभर जी का मैं सम्मान करता हूं, क्योंकि राजभर जी ने भारतीय जनता, आयुष
हम्म लेकिन सचिन जी, अगर आप वोट कटुआ पार्टी अगर उनको कहेंगे तो मुझे कांग्रेस पार्टी के बारे में भी बताएं, क्योंकि एक तरफ तो समाजवादी पार्टी है जो मुख्य विपक्षी दल की भूमिका में है, एक तरफ भारतीय जनता पार्टी है जो सत्ता के अंदर है।
जी मेरी बात आ जाएगी 30 सेकंड में, उसके बाद आप सवाल कर लीजिएगा हमसे।
कांग्रेस पार्टी को भी फिर यही बात कही जा सकती है विपक्षी दलों की तरफ से, क्योंकि बार बार तो समाजवादी पार्टी कह रही ना कि भाई भरोसा उनके ऊपर जनता कर रही है, आप भी तो उनके बीच में अपनी स्थिति को बनाने की कोशिश कर रहे हैं ना, उसमें क्या अर्ज, उनको वोट कटुआ कहने की क्या आवश्यकता है?
देखिए आयुष जी, 32 साल को समाजवादी पार्टी, बहुजन समाजवादी पार्टी और भारतीय जनता पार्टी ने लूटा है।
हम्म
ये चोर चोर मौसेरे भाई। आपने जिस तरह देखा था कि उत्तर प्रदेश में भारतीय जनता पार्टी ने जंगल राज व्याप्त कर दिया, उत्तर प्रदेश में महिलाएं असुरक्षित महसूस कर रही थी, पता नहीं योगी आदित्यनाथ जी कौन सी मिशन शक्ति चला रहे थे।
हम्म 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 हम्म
आज मिशन शक्ति अपराधियों को संरक्षण देने के लिए चलाई जाती है।
रावत जी को शायद कांग्रेस का शासनकाल याद नहीं आ रहा है, इनको थोड़ा सा शासनकाल अपना याद दिलाया जाए सचिन रावत साहब को।
आज तो समाजवादी पार्टी का भी चेहरा उजागर हो गया, जो बहुत और जो जिसके खिलाफ कई गंभीर धाराओं में मुकदमे, उसका भाई आज समाजवादी पार्टी में ज्वाइन होता है।
हम्म
अखिलेश यादव जी पढ़े लिखे हैं, सम्मानित हैं, पूर्व मुख्यमंत्री हैं, उनको सोचना होगा, आकलन करना होगा कि जिस साफ सुथरी छवि से वो लोग आगे बढ़ रहे थे, आज फिर अपराधी तत्व के लोगों को।
हम्म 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 चलिए सचिन जी, आपकी ऑडियो भी मुझ तक नहीं पहुंच रही, मैं दोबारा से आपसे बात करूंगा इस विषय पर।
जी आयुष जी,
ठीक है, अजय जी का भी मैं एक रिएक्शन लूंगा। अजय जी, कैसे देख रहे हैं, क्योंकि एक तरफ तो सभी पार्टियां, भाई पार्टियों को चुनाव लड़ने का तो अधिकार है, लेकिन हाँ अगर कई छोटी छोटी पार्टियां मिलकर एकत्रित हो जाएं और उसमें भी बहुत सारी पार्टियां ऐसी हैं जिनका कुछ प्रभाव है अपने अपने क्षेत्रों में, तो क्या यह चैलेंज या एक चुनौती के तौर पर नहीं है पार्टियों के लिए?
जी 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 बिल्कुल है, बिल्कुल है, बिल्कुल भी नहीं है, ये कोई चैलेंज नहीं है। बेमेल सब बातें हो रही हैं और ये बेमेल इसलिए हो रही है कि खिसियानी बिल्ली खंबा ही नोचती है और कुछ करती नहीं है।
हम्म हम्म
जब खिसियानी बिल्ली खंभा नोचती है तो न खंभे का कुछ होता है न बिल्ली का कुछ होता है।
हम्म
ऐसी व्यवस्था कायम करके विभिन्न दलों, कोई हैदराबाद से आके, कोई दिल्ली से आके, कोई दौलताबाद से आके आपस में मेलजोल कर रहे हैं। इस मेलजोल का कोई मतलब नहीं है साहब, ये बुझी हुई झालरें हैं। अगर हम लोग इनकी बात करें तो कोई हैदराबाद से आया चला करके, कोई दिल्ली के बॉर्डर से चला आ रहा है, कोई जो है बलिया के बॉर्डर से चला आ रहा है, और इन सबका एक प्रारूप है कि जो सुव्यवस्थित सरकार चल रही है, जो सुव्यवस्थित व्यवस्था के तहत सरकार अपना अंजाम दे रही है और रोज युवाओं के हित की, कल्याण की हित की बात कर रही है या उनके हित में चलने की काम कर रही है, उसको ये बेमेल तरीके से ध्वस्त करने का काम कर रहे हैं। ऐसी व्यवस्था किसी काम की नहीं है। जो चुनाव के पहले जो ग्रामीण एरिया में कुकुरमुत्ते निकलते हैं, बस उससे हम इसको उसी नजरिए से देखते हैं। आप ये बताइए कि ये बेमेल लोगों का उद्देश्य क्या है? जनता चुने क्यों इनको? क्या उद्देश्य है इनका?
हम्म
क्या इनका एजेंडा है? क्या इनकी धारणा है?
हम्म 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 हम्म
क्या इनकी मंशा है? जरा इनसे पूछ के तो देखिए। ऐसी मंशा लेकर के आने वाले लोगों की व्यवस्था क्या होती है?
ये जनता बहुत अच्छी तरह से जानती है।
नहीं अजय जी, बिल्कुल मंशा आपने स्पष्ट कर दी।
और रह गई बात ये कि विकास की, तो ये कोई अंधा होगा जो नहीं देख रहा होगा।
उन्होंने साफ तौर पे सभी जो नेता हैं, जितने भी नेता आज एकत्रित हुए अजय सिंह जी, उन्होंने बता दिया वो पिछड़ों के अधिकार की बात करेंगे, वो माइनॉरिटीज के अधिकार की बात करेंगे, वो दलितों के अधिकार की बात करेंगे।
विकास की व्यवस्था को देखने के लिए आपको दिखाने की जरूरत नहीं है, किसी आईने की जरूरत नहीं है। अब रह गई बात यह कि बेमेल व्यवस्था को झेलने की जनता जान चुकी है कि 22 में हम किसको लेके आना है, और 22 में जिसको लेके आना है जनता ने मन बना रखा है।
उनका एजेंडा बिल्कुल सही है, वो अपने एजेंडे के साथ हैं अजय जी। उसमें एजेंडा आपको कहां नजर नहीं आ रहा भाई?
ये बेमेल व्यवस्था अपनी ध्वस्त व्यवस्था के तहत काम कर रही है।
वो तो सभी की बात कर रहे हैं ना, कह रहे पिछड़ों की भी बात हो जाए, दलितों की भी बात हो जाए, माइनॉरिटीज की भी बात हो जाए, वो तो अपना एजेंडा साफ रख रहे हैं।
जी
आपको उसमें एजेंडा क्यों नजर नहीं आ रहा?
जी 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 जी। नहीं, एजेंडा इन the sense कि मेरा कहना यह है, एजेंडा माइनॉरिटीज का नहीं है, एजेंडा यहां पर व्यवस्था का है, विकास का है। अब वो व्यवस्थाएं धीरे धीरे ध्वस्त हो गई हैं कि जो जातिगत व्यवस्था के तहत लोग कार्य करते थे, आज व्यवस्था उस तरह चल रही है कि लोगों ने पूरी तरह से अपनी मन को बना के रखा हुआ है कि हम किसके साथ चलने वाले हैं। 2022 का जो चुनाव है वो बिल्कुल सीधा और सच्चा साफ चित्र स्पष्ट है। लोग अपने मुगालता पाले हुए तो पाले रहे साहब।
ठीक है, लोग मुगालते में, चलिए ठीक है, ठीक है, लेकिन राजनीति में मैं फिर कहूंगा कि कुछ भी तटस्थ नहीं होता अजय जी, और राजनीति के अंदर ऐसे ऐसे परिवर्तन होते हैं जिसको कोई एक्सपेक्ट भी नहीं कर सकता है।
हम कहते हैं कि जिस व्यवस्था को जनता भूरी भूरी प्रशंसा कर रही है सुबह से शाम तक, उस व्यवस्था को कौन नहीं स्वीकार करेगा। जी,
बहुत जल्दी साक्षी जी, आप इस चर्चा के अंदर एक बात ये उठी साक्षी जी कि देखिए ये जो थर्ड फ्रंट बन रहा है ये दरअसल आपकी पार्टी की बी टीम की तरह काम करता है, क्योंकि ये वोट कटुआ है, ये वोट काटते हैं, इसका नुकसान जो
हमें स्वीकार है आपकी बात से, मुझे इनकार नहीं है, हमें आपकी बात से इनकार नहीं है।
देखिए, हम कार्य इतने अच्छे कर रहे हैं कि जो भी विपक्ष कर रहा है वो बी टीम की तरह ही कार्य कर रहे हैं।
विपक्षी पार्टी उनको मिलेगी और उसका सीधा फायदा आप लोगों को मिलने वाला है। साक्षी जी, ये आपकी बी टीम की तरह काम कर रहे हैं।
बना लिया है कि हमें ही वोट देगी, क्योंकि हमने बहुत नेक इरादों के साथ में कार्य किए हैं और सब समाज को लेकर कार्य किए हैं, बिना किसी भेदभाव के साथ कार्य किए हैं। देखिए, जो ये अभी टीम है, जो ये अभी सियासी समीकरण बैठाने में लगे हुए हैं और जो ये गठबंधन हो रहा है, उसमें ना तो इन लोगों के पास एक विचारधारा है, ना एक सोच है, ना समाज के लिए एक कोई एजेंडा लेके चल रहे हैं। उनका बस अपनी व्यक्तिगत इच्छाएं जो हैं, जो मंशाएं हैं, वो पूर्ण करने के लिए ये गठबंधन हो रहा है। इनके पास अभी 5 कैंडिडेट नहीं है जो कि 5 साल तक चीफ मिनिस्टर बनाएंगे, तो इससे ज्यादा दुर्दशा एक किसी पार्टी की क्या हो सकती है। तो जनता जागरूक है, वो अपने हिसाब से वोट देगी, जो उनके कार्य, जो उनके सुख दुख में साथ में रहा है उनको वोट देगी। और मुझे पूरा विश्वास है भारतीय जनता पार्टी को ही वोट देके प्रचंड बहुमत से 2022 में दोबारा सरकार बनाने का मौका देगी।
वरुण शंकर जी, चूंकि आप लोगों ने यह कहा कि सीधा मुकाबला समाजवादी पार्टी और भारतीय जनता पार्टी का है, लेकिन अभी यहां पर सचिन जी ने भी बताया कि आप लोगों के भी शासन से लोग परेशान थे, और दूसरा यह है कि अब मुकाबले की जब बात आएगी तो आपका भी देखा, इनका भी देखा, और अब तो कांग्रेस पार्टी उनको एक भविष्य के तौर पर दिख रही है, क्योंकि ये जो थर्ड फ्रंट है ये तो वोट कटुआ है। कैसे इसको देखते हैं, मैं चाह रहा हूं उसका जवाब दें।
देखिए, वोट कटुआ ये सब शब्द मैं तो नहीं बोलूंगा। जो बात है, देखिए ये बात तो सही है कि हमने देखा है कि कुछ इलेक्शंस में किस तरीके से एक पार्टी आती है जिसके कारण लोग कंफ्यूज हो जाते हैं, और जैसे बिहार में हमने देखा था कि किस तरीके से एक पार्टी आई और दूसरी पार्टी के कुछ सीट में उन्होंने प्रभाव डाला और कुछ वोट कटे हैं, ये बात होती है। और अभी हमने देख लिया जैसे जिला पंचायत चुनाव में 300 सीट जीती थी बसपा, और फिर उन्होंने अध्यक्षी के चुनाव में हाथ खड़े कर दिए। तो सोचिए जिस इंसान ने वोट किया होगा bsp को, वो कितना नाराज और कितना असहाय महसूस कर रहा होगा कि फिर अध्यक्षी के चुनाव में फिर bjp जीत जाएगी।
तो असल में ये तो बात सही है कि कुछ पार्टीज कुछ आते हैं जो वोट काटने के लिए आते हैं, क्योंकि जब पॉलिटिकल वैक्यूम है, पॉलिटिकल अपॉर्चुनिटिज्म के लिए ये लोग तो अब कोई भी सरकार आएगी। लेकिन राजभर जी के शब्दों में ही मैं कहूंगा कि bjp तो एक डूबती हुई बोट है, और जहां तक कांग्रेस की बात है वो तो सबमरीन बन गई है, वो तो पानी के नीचे है। तो कांग्रेस को तो बात ही नहीं करनी चाहिए थी। देखिए, उत्तर प्रदेश की राजनीति उत्तर प्रदेश से होगी, ना शिमला से होगी, ना दिल्ली से, ना गुजरात के कोई आईएएस अफसर से।
आयुष जी मैं जवाब दूंगा इस पे।
ठीक है, गुजरात के कोई आईएएस अफसर इधर आ जाएं, फिर उनको हम एमएलसी बना दें, फिर हम ये कुछ, ये ऐसे नहीं चलेगी उत्तर प्रदेश की राजनीति। इधर जमीनी मुद्दों पर
लेकिन वरुण शंकर जी, आपने आइडियोलॉजी की बात की, भाई समाजवादी आइडियोलॉजी के अंदर अगर आप किसी क्रिमिनल या उसके किसी रिश्तेदार को या उसके किसी जानने वाले को अगर आप अपनी पार्टी में शामिल करेंगे तो आपकी आइडियोलॉजी के ऊपर भी सवाल उठेंगे और ये एक बड़ा मुद्दा बनेगा।
मैं इसका जवाब देता हूं। बहुत, अब मैं बताता हूं।
कैसे कर रहे हैं आप लोग? यही अखिलेश यादव हैं जिन्होंने पहले इन लोगों को छांट छांट के अलग किया, आज ऐसी क्या आवश्यकता पड़ रही है कि फिर से उनको पार्टी में शामिल करना पड़ रहा है?
देखिए सचिन
वरुण शंकर जी।
मैं बताता हूं। देखिए, सचिन जी ने अभी बोला था कि ये सचिन जी का ही सवाल है, तो मैं सचिन जी को ही जवाब देना चाहूंगा कि अभी जितिन प्रसाद जी उठा रहे थे यही सवाल कि किस तरह से खुशी दुबे के खिलाफ किस तरह से कार्रवाई हो रही है, उसको रिहा करा जाए।
अरे जितिन प्रसाद हमारी पार्टी में नहीं है, भारतीय जनता पार्टी के साथ चले गए।
तो अरे यार, जब थे भैया, सचिन जी सुन लीजिए पूरी बात, जब आपकी पार्टी में थे,
हमारी पार्टी में होते तो मैं जवाब देता,
अरे जब ठीक है, पूरी बात सुन लीजिए, देखिए बौखलाइए मत,
अब तो साक्षी जी को जवाब देना पड़ेगा।
नहीं नहीं ठीक है, चलिए सचिन जी जवाब सुन लेते हैं।
अभी मैंने सवाल ही नहीं पूछा, आप आराम से सुन लीजिए।
ठीक है, वो सबको पता है जितिन प्रसाद अभी कहां है, ठीक है जवाब दें।
हाँ हाँ, पहले आप ही के पार्टी में थे ना सचिन जी, जब या हवा से ही क्या bjp में पैदा हो गए? आपकी पार्टी में वरिष्ठ नेता थे, थोड़ा सम्मान करिए उनका। अब तो क्या होगा, दूसरी पार्टी में चले गए। और उन्होंने बोला था कि खुशी दुबे के ऊपर कितने सवाल उठाए थे। भाई वो भी तो एक ऐसे परिवार से बिलोंग करती थी कि जिधर एक क्रिमिनल आपने देखा और फिर तब उसके हित के लिए आप लड़ाई लड़ रहे थे। तो हमारी पार्टी में अगर मान लीजिए कोई एक आरोपी है, मैं मान लिया, तो उसके परिवार वाले भी क्या आरोपी हो जाएंगे? ये तो गलत है। हमारा जस्टिस सिस्टम ये नहीं कहता कि अगर एक ने कोई क्राइम किया है तो उसके भाई बंधु या उसके परिवार को भी कोसा जाए, ठीक है। तो ये तो स्पष्ट हो जाए कि जब अगर इनको लगता है गलत है तो केस करें। सत्य में अभी ये bjp है, bjp.
आयुष जी मैं इस पे जवाब देना चाहूंगा।
नहीं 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 वरुण जी चलिए ठीक है, इससे आगे बढ़ते हैं।
बताइए।
मेरा एक सवाल और, उसके बाद मैं और मेहमानों का रुख करता हूं। वरुण जी, चूंकि मुख्य विपक्षी दल के तौर पर आप हैं, जब आप ये
जी जी,
जी
कहते हैं कि आपकी सीधी लड़ाई भारतीय जनता पार्टी के साथ है, तो चाहे कोई भी पॉलिटिकल पार्टी उत्तर प्रदेश के अंदर अपनी जीत का दावा कर रही हो, डेंट तो दरअसल समाजवादी पार्टी के ही वोट में लगेगा ना, आपके लिए ही राह सबसे ज्यादा मुश्किल हो रही है।
देखिए वोट की तो आप चिंता मत करिए सर, कि आपने देख लिया था जिस तरह से पंचायती चुनाव में हम लोगों ने किस तरह से जीता था, और आने वाले चुनाव में जनता हमारे साथ है। इसमें अब ये लोग कोई ना कोई मुद्दा ढूंढेंगे किसी ना किसी तरीके से। जहां तक क्रिमिनलिटी की बात है तो bjp में तो कूट कूट कर भरे हुए हैं। साक्षी महाराज किस तरह के बयान करते हैं, किस तरह के केसेस हैं। 37% जितने हैं उनके ऊपर हीनियस क्राइम्स हैं। 87 मेंबर्स हैं अभी विधानसभा में जिनके ऊपर हीनियस क्राइम्स हैं, और उसमें एक और तुरंत 77 तो अभी केस इन्होंने वापस ले लिए।
नहीं नहीं ठीक है वरुण शंकर जी, अब उनकी पार्टी पार्टी में क्रिमिनल है तो इसका मतलब ये नहीं कि फिर आप भी उसी राह पर चलने लगे।
योगी जी तब तुरंत सत्ता वापस लेंगे।
थोड़ा सा तो पार्टी विद डिफरेंस आपको दिखाना पड़ेगा।
नहीं तो हमारे किसी, आप सवाल उठाइए, अगर हमारी
बाकी आपकी मर्जी भाई, आपकी पार्टी है, आप जिसको मर्जी शामिल करें, उस पर मुझे कोई ऐतराज नहीं है।
आयुष जी, मैं जवाब देना चाहूंगा।
जनता
उमाशंकर राजभर जी, ठीक है, मैं एक एक करके मैं आपके पास भी आऊंगा सचिन जी। उमाशंकर राजभर जी, आप तो बी टीम, आपको यहां पर बता दिया गया कि आप लोग तो बी टीम है दरअसल, और खासतौर से ओवैसी जी अगर आपके साथ शामिल हैं तो पूरी तरह से बी टीम होकर के आप लोग भारतीय जनता पार्टी की काम करेंगे, फायदा भारतीय जनता पार्टी को मिलेगा। उमाशंकर जी।
आयुष जी, इस बात को आप ध्यान रखिएगा कि जो ओवैसी जिसकी बात करते हैं वो मुसलमानों के हक और हिस्सेदारी की बात करते हैं।
हम्म
अगर मुसलमान 18 से 22% उत्तर प्रदेश में है तो उसकी भी सत्ता से लेकर के सामाजिक से लेकर के शिक्षा में भागीदारी होनी चाहिए। और सपा के मित्र को जरा ये बता दीजिए, 2019 में इसी तरह से घमंड जो है तेजस्वी यादव को बिहार में था और बिहार जो है क्या हालत हुआ वो समझ जाइए। दूसरी बात, अगर सपा को यह तय करना है कि 2019 बिहार में तेजस्वी यादव बनना है कि 2021 का ममता बनर्जी बनना है।
हम्म
दूसरी बात, भाजपा के मित्र को मैं बता दूं जो है कि आप बता दीजिए, अगर इतना आपने अच्छा काम किया है तो 6 महीने में आप मंत्रिमंडल विस्तार करने जा रहे हैं, 6 महीने में कौन सा मंत्री का परफॉर्मेंस देखेंगे? और दूसरी बात, आपको गठबंधन जुटाने की जरूरत क्या पड़ी? आपके आप ध्यान रखिएगा आयुष जी, 92 में कल्याण सिंह जैसा कोई मुख्यमंत्री नहीं हुआ, जैसा लॉ एंड ऑर्डर था पिछड़ों को,
उमाशंकर जी, आप घर के हैं ना घाट के।
हम्म
और एक बिना पैसा लिए जो नौकरियों में उन्होंने जो दिया था। और दूसरी बात, राम लहर थी, इसके बाद 93 में कल्याण सिंह वापस नहीं हुए।
हम्म
2002 का आप देख लीजिए, 2002 के पहले यही राजनाथ सिंह कैसे मचे हुए मुख्यमंत्री थे, लेकिन क्या हुआ, 14 साल वह सत्ता में उत्तर प्रदेश में नहीं आए।
हम्म नहीं उमाशंकर जी, लेकिन यह सवाल तो पूछा जाएगा, यह सवाल जनता भी पूछेगी कि एक तो एक आइडियोलॉजी और दूसरा यह है कि एक प्रोफार्मा तो आपको बताना पड़ेगा कि भाई आप लोग किस तरीके से जनता को कन्विंस करेंगे, एक चेहरा कौन होगा आपका, यह सवाल तो निकलेगा।
तो यह तो हमेशा पिछड़ों के साथ धोखा ही करते हैं, वो सब अगर पिछड़ा, अल्प पिछड़ा अपने हक अधिकार की बात करता है, ध्यान रखिएगा, अल्प पिछड़ा नहीं, हक अधिकार की बात करता है, तो उनको बुरा लगता है।
मैं एक छोटे से ब्रेक के लिए यहां पर रुकूंगा, ब्रेक के बाद इस चर्चा को यहीं से आगे बढ़ाएंगे।
तो अधिकार जो मांग रहे हैं सामाजिक न्याय।
तो ब्रेक के बाद आप सभी का स्वागत है। Badi Behas में आज चर्चा उस तस्वीर की जिस तस्वीर ने तीसरे फ्रंट की यानी कि तीसरे मोर्चे की सुगबुगाहट को उत्तर प्रदेश के अंदर तय कर दिया है। और सुगबुगाहट अगर हो रही है तो जाहिर बात है कि इसको लेकर के चर्चा होना लाजमी है। उत्तर प्रदेश के अंदर राजनीति भी अब इसको लेकर के आपको भविष्य में देखने को मिलेगी। और सवाल बड़ा महत्वपूर्ण यह है कि अगर ये थर्ड फ्रंट सही मायने में सामने आ जाता है तो फिर क्या जो सियासी दिग्गज हैं या सियासी दिग्गज पार्टियां, उनका खेल क्या ये बिगाड़ेगा? आज इसी पर चर्चा लगातार जारी। एक बार फिर से चर्चा में वापस लौटते हैं, सभी मेहमान मेरे साथ बने हुए हैं। सौरभ जी, ब्रेक पर जाने से पहले चूंकि आपसे जब मैं सवाल पूछ रहा था तब आपने ये कहा कि देखिए भीम आर्मी का ये मोटिव नहीं है कि हमको कोई सत्ता में आना है।
जी जी
अभी हम लोगों ने चंद्रशेखर जी को सुना जिनके साथ हमारे सहयोगी बात कर रहे थे, उन्होंने तो साफ तौर पे कहा हमारा तो मोटिव ही यही है कि इनको हमको सत्ता से बेदखल करना है और हम इसी को लेकर के आगे बढ़ रहे हैं। अब आइडियोलॉजी की जब बात आएगी तो सारी पार्टियां मिलकर अगर एक होंगी तो एक आइडियोलॉजी क्या बताएंगे जनता को?
एकदम।
और ये भी आप कह रहे थे कि आपको सत्ता का कोई लालच नहीं है लेकिन सत्ता से बेदखल भी करना है। जवाब दें इसका सौरभ जी।
जी आयुष जी, नहीं आप पूरी बात नहीं हो पाई थी मेरी। मैं ये कह रहा था आजाद समाज पार्टी का लक्ष्य सिर्फ और सिर्फ सत्ता परिवर्तन नहीं है, व्यवस्था परिवर्तन है। जो मान्यवर काशीराम साहब कहते थे, तो उस चीज को आप समझिए कि ये बहुत बड़ा लक्ष्य लेकर के चले हैं एडवोकेट चंद्रशेखर आजाद जी। और लोग बातें कर रहे हैं यहाँ पे छोटी पार्टी bjp की बी टीम, तो आपको एक चीज हम क्लियर करते हैं, bjp को हराने के लिए हमें जो करना पड़ेगा, आरएसएस की आइडियोलॉजी को बेदखल करने के लिए हमें जो करना पड़ेगा वो हम करेंगे, भाई चंद्रशेखर आजाद जी करेंगे। और उसका एक उदाहरण आप देखिए, जो लोग कहते हैं हम लोग छोटी पार्टी हैं, पहला उपचुनाव लड़ा था हमने उत्तर प्रदेश में बुलंदशहर का, जहां पे जो छोटी पार्टी कह रहे हैं लोग वो हमसे पीछे थे। सपा और आरएलडी का गठबंधन हमसे पीछे था, कांग्रेस जिसका वोट बैंक कुछ वोट परसेंटेज बचा ही नहीं है उत्तर प्रदेश में, वो तो हमसे कोसों दूर थी। और जिला पंचायत का अभी पहली बार हम लोगों ने चुनाव लड़ा, हम लोग 75 के ऊपर जिला पंचायत सदस्य जिता करके लाए। तो हम लोगों को इस तरीके से कहना, भीम आर्मी 2015 से लगातार लोगों के बीच में काम कर रही है और हमारी पॉलिटिक्स बाय ऑप्शन नहीं है, हमारी पॉलिटिक्स बाय कंपल्शन है। जब हमने देखा जो लोग पिछड़ों की बात करते थे वो मंत्री पद की कुर्सी के लिए अब लड़ रहे हैं, पिछड़ों की लड़ाई लड़ते लड़ते मंत्री पद के लिए लड़ाई लड़ रहे हैं। लखनऊ से लेकर के दिल्ली में चाय पीते हैं, लखनऊ में नाराजगी दिखाते हैं और दिल्ली में चाय पीने के बाद कहते हैं सब चंगा सी। तो ऐसे लोग, इन्हीं को एक्सपोज करने के लिए हम लोग आ रहे हैं। जो भी भारतीय जनता पार्टी के सपोर्टर्स हैं, जो भी
लेकिन सौरभ किशोर जी देखिए, आपकी आइडियोलॉजी, असदुद्दीन ओवैसी की आइडियोलॉजी, ओपी राजभर जी की आइडियोलॉजी, हाँ।
भारतीय जनता
और अभी भी और लोगों के लिए भी आपने ऑप्शन को खोल रखा है, सारी आइडियोलॉजी मिलाकर के एक आइडियोलॉजी आप जनता के सामने क्या रखेंगे? और फिर एक तरफ हम देखेंगे योगी आदित्यनाथ का चेहरा, दूसरी तरफ अखिलेश यादव जी का चेहरा, तीसरी तरफ प्रियंका गांधी जी का चेहरा। अब आप उसके बीच में जनता को क्या कन्वे करेंगे और कैसे बताएंगे कि भाई हमको चुनिए? सौरभ जी, चलिए सौरभ जी तक मेरी आवाज नहीं पहुंच रही, ठीक है।
हेलो,
सचिन जी आप जवाब दें, आपको लेकर जो सवाल उठे।
देखिए, कल राजभर साहब ने कहा कि भारतीय जनता पार्टी को अगर कोई हरा सकता है तो वो कांग्रेस पार्टी। तो इस वजह से मैं राजभर जी का सम्मान करता हूं, लेकिन राजभर जी खुद सुनिश्चित कर ले कि उनको जाना कहां, उनको लड़ाई किससे करनी। और जहां तक रही भारतीय जनता पार्टी की बात, आप कुनबा बढ़ाइए, हमें कोई आपत्ति नहीं है, आप कोई भी मंत्री बनाइए, हमें कोई आपत्ति नहीं है, लेकिन आज अपना मंत्रिमंडल विस्तार करके क्या उत्तर प्रदेश में युवाओं को 40 लाख रोजगार दे पाएंगे जो आपके संकल्प पत्र में था? क्या गन्ना किसानों का एमएसपी जो आपने 5-10 रुपए बढ़ाया, क्या उसका एमएसपी 100 रुपए बढ़ा पाएंगे? नहीं बढ़ा पाएंगे, क्योंकि भारतीय जनता पार्टी का असली व काला चेहरा यही है। और तीसरी बात यह मैं कहना चाहूंगा कि जब कौमी एकता दल का विलय हुआ था समाजवादी पार्टी में, उस समय शिवपाल यादव जी, अखिलेश यादव जी साथ में थे, लेकिन उस दल से शिवपाल जी ने जब कहा कि कौमी एकता दल को ज्वाइन कराया जा रहा था, तब अखिलेश यादव जी नाराज हो गए थे, चाचा जी से नाराज हो गए थे।
हम्म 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 हम्म
तब क्या हुआ, कौमी एकता दल ने अपना इंडिविजुअल चुनाव लड़ा। आज की डेट में जब दोबारा ये विलय होता है तो इसका मतलब है कि अखिलेश यादव जी अपराधियों को संरक्षण देने के लिए इन्होंने ये किया कि अब जितने भी गुंडे, बदमाश, माफिया, सबका समाजवादी पार्टी में स्वागत है, क्योंकि इनकी विचारधारा अब स्पष्ट हो गई है कि ये लोग भी सिर्फ और सिर्फ धनबल बाहुबल के लिए ही आते हैं और लूट खसोट करके भ्रष्टाचार कराते हैं। आज जब दलित बेटी का हाथरस में रेप हो रहा था, जब उसका रातों रात शव जलवा दिया भारतीय जनता पार्टी ने, तब अखिलेश यादव जी घर के बाहर क्यों नहीं आए? जब उम्बा में आदिवासी समुदाय के लोग मारे जा रहे थे तब अखिलेश यादव जी बाहर क्यों नहीं आए?
हम्म
लेकिन आते अखिलेश यादव जी बाहर, 4 किलोमीटर साइकिल चला करके वापस चले जाते हैं अपने एसी वाले रूम में।
हम्म
आज पूरे उत्तर प्रदेश की जनता देख रही है कि इस फिरका परस्त ताकतों के खिलाफ, भारतीय जनता पार्टी के जंगल राज के खिलाफ अगर कोई लड़ाई लड़ रहा है वो है कांग्रेस पार्टी। आदरणीय प्रियंका गांधी जी सड़कों पे लड़ाई लड़ रही है, किसानों की बात कर रही है, महिला सशक्तिकरण की
हम्म हम्म।
शिमला में
बात कर रही है।
चलिए सचिन जी, अब
हमारे प्रदेश
अभी शिमला में है प्रियंका जी,
आप कह रहे हैं, अभी आप कह रहे हैं कि आप लड़ रहे हैं,
अध्यक्ष 80 बार जेल
शिमला
कोई आपको कंसीडर
गए हैं,
में है प्रियंका गांधी।
नहीं कर रहा,
हमारे हजारों कार्यकर्ता
आयुष जी, आयुष
यही राजनीति की बड़ी
कई बार
जी।
दिलचस्पी है।
जेल गए हैं इन फिरका परस्त ताकतों के खिलाफ लड़ते हुए।
ठीक है अजय सिंह जी, अजय सिंह जी, अजय सिंह जी, अभी इसी चर्चा में बात ये उठी कि देखिए पिछड़ों की बात करने वाले आज अपनी कुर्सी को बात कर रहे हैं या अपनी कुर्सी की जुगत में लगे हुए हैं। जिस पिछड़ों को लेकर के आप लोग अपनी राजनीति को आगे बढ़ा रहे थे वो तो बहुत पीछे कहीं छूट गए हैं। अजय सिंह जी, जवाब दें इस बात का।
देखिए, ये बेमेल व्यवस्था के तहत सारे काम हो रहे हैं। पिछड़ों की जो व्यवस्था की बात है, ये सोशल बैलेंसिंग है। आप ये कतई मत भूलिए कि जो भी बेमेल व्यवस्था के तहत लोग अपने गठजोड़ को लगाने में जुटे हुए हैं, वो कहीं न कहीं आघात उनके मानसिक आघात व्यवस्था पे चल रहे हैं। उनकी कोई वजूद नहीं है, किसी व्यवस्था के तहत किसी को भी मिलाया जा रहा है। अब रह गई बात यह कि उत्तर प्रदेश सरकार जो कि लगातार विकास पथ पे अग्रसित है और माननीय अध्यक्ष जी हमारे संजय निषाद जी, डॉक्टर संजय निषाद जी ने जो उन लोगों के समक्ष बातें रखी हैं, उन लोगों ने उसको स्वीकार इसलिए किया है कि सामाजिक व्यवस्था को परिपूर्णता देने के लिए, सामाजिक व्यवस्था को परिपूर्णता देके एक अग्रसर प्रदेश की तरफ हम लोग बढ़ रहे हैं।
अजय जी, आप ये बताइए, जब प्रयागराज में निषाद समुदाय की नावों को भारतीय जनता पार्टी के गुंडों ने, प्रशासन ने तोड़ा था, तब आप कहाँ थे? आज आपको मंत्री बनाया जा रहा है, भारतीय जनता पार्टी का गुणगान कर रहे हैं।
और माननीय संजय निषाद जी ने उनको परखा है, उन्होंने उनको भी परखा है।
अरे कब तक अपना चेहरा जनता के सामने पेश करेंगे जो काला चेहरा है?
माननीय संजय निषाद जी के साथ जितनी भी वार्ता हुई बड़ी सार्थक, बड़ी सुनियोजित हुई है।
पर सफेद देखा तो खुश हो गए, भारतीय जनता पार्टी का साथ देने लगे, तारीफ करने लगे।
ऐसी व्यवस्था के तहत 2022 में
जब
लेकिन अजय जी फिर ये आरोप क्यों
जो उत्तर प्रदेश में
प्रयागराज में नाव
लग रहे हैं कि भाई आपको तो
सरकार बनने
को तोड़ा जा रहा
कुर्सी की चिंता है कि कुर्सी मिले या पद मिल जाए,
जा रही है वो भारतीय जनता पार्टी और अपने और
किया जा रहा था, तब क्यों नहीं आवाज उठाई आपने?
लेकिन पिछड़ों का भला कैसे हो वो पीछे छूट गया कहीं, कुर्सी कैसे मिल जाए इस पर फोकस है।
जी जी नहीं, जो एजेंडा लेके देखिए, पद और प्रतिष्ठा सेपरेट होती है और एजेंडा पार्टीज के अलग होते हैं। जिन एजेंडा की जिस व्यवस्था के तहत और जिस एजेंडे पर माननीय संसद संजय निषाद जी ने जो व्यवस्थाएं अपने भारतीय जनता पार्टी के समक्ष रखी हैं, उसमें सामाजिक समरसता और ग्रोथ दो ही विषय सामने आते हैं, तीसरा नहीं आता। अपॉर्चुनिस्ट की व्यवस्था नहीं दिखती है, मौका परस्ती नहीं दिखती है। अब आपका कहना है कि पद और प्रतिष्ठा और कुर्सी, ये तो एक सामाजिक व्यवस्था है साहब। इस सामाजिक व्यवस्था को उन्होंने, हमको झगड़ा नहीं करना है, हमें हमारी व्यवस्था के अनुकूल अगर कोई चीज प्राप्ति होती है जिससे अपने समाज का भला कर सकते हैं। माननीय संजय निषाद जी ने जब ये बात रखी थी वहां पे, तो बड़े ही सामंजस्य तरीके से भारतीय जनता पार्टी के अगुआ समाज ने उनको सुना, उनको सुनने के उपरांत उस सामाजिक व्यवस्था को कायम किया।
हम्म हम्म हम्म
डॉक्टर साहब ने वहां पर जब बैठक की, 3 बैठकें हुई हैं दिल्ली में माननीय अमित शाह जी की आवाज पे, उस व्यवस्था में ऐसा कहीं नहीं दिखा कि बातों का रिदम ना मैच कर रहा हो, सामाजिक समरसता ना मैच कर रही हो।
हम्म हम्म हम्म
जिस मछुआ समाज को लेकर के उन्होंने अपनी व्यवस्था कायम कर रखी है भारतीय जनता पार्टी के समक्ष, उसकी सुनवाई वहां परिपूर्ण तरीके से हुई है।
हम्म।
उस व्यवस्था को लेकर चलने का काम डॉक्टर संजय निषाद जी ने किया है और 2022 में 300 प्लस सीटों के साथ उत्तर प्रदेश सरकार में माननीय संजय निषाद जी आगे आकर के मछुआ समाज को लेकर के।
चलिए ठीक है साक्षी जी, साक्षी जी, साक्षी जी, ठीक है साक्षी जी, साक्षी जी, ये कहने में तो अच्छा लगता है सबका साथ सबका विकास सबका विश्वास, और उसमें एक दो चीजें और आप जोड़ दें, लेकिन ये सच्चाई है उत्तर प्रदेश की कि यहां पर जो चुनाव है उसमें जो जातीय फैक्टर है वो बहुत बेहतर तरीके से काम करते हैं और इससे कोई इनकार नहीं कर सकता, ये कड़वी सच्चाई है।
आयुष जी, आयुष जी, आयुष जी, आयुष जी, मेरा टाइम कट गया था। आयुष जी, आयुष जी,
अब आपको लेकर के खासतौर से भारतीय जनता पार्टी को लेकर के ये भी कहा जा रहा है कि ब्राह्मण आपसे नाराज हैं, पिछड़ों को आपने प्रतिनिधित्व नहीं दिया, आपके साथ माइनॉरिटीज के वोट नहीं है, और उन्हीं सबको तो साधने की ये जो कवायद है हम लोग देख पा रहे हैं, क्यों नहीं लगता कि आपके लिए एक बड़ी चुनौती और चैलेंज के तौर पर यह है? कैसे निपटेंगे इनसे? साक्षी जी।
को खुशी दुबे दिखाई दे रही है, लेकिन देवेंद्र मिश्रा नहीं दिखाई दे रहे, जिन्हें जिंदा जला दिया गया और उनकी बेटी को अभी नौकरी जो मिली है वो bjp को मिली है। लेकिन इस चीज की पब्लिसिटी हम नहीं कर रहे क्योंकि हमने उस बच्ची को नौकरी इसलिए दी है क्योंकि उसके बाप, जो उनके पिताजी थे, उन्होंने अपना जीवन त्यागा है, वो भी ऐसे बिकारू जैसे जो हत्याकांड में खुशी दुबे थी कि जी की साथ देने वाले लोगों को शर्म आनी चाहिए, उस बच्ची को देखना चाहिए पहले। लेकिन इन लोगों की जो मानसिकता है वो हमेशा ऐसी रही है कि जो आतंकवादी हैं उनका साथ देंगे, उनसे मुकदमे वापस लेंगे, या जो गलत कार्य करेंगे। या अभी देख लीजिए आज की घटना है कि घटना ही कहूंगी मैं इस चीज को, जब इन लोगों ने आज एक डॉन के भाई को जिसके ऊपर
कितने आरोप लगे हुए
हुए हैं उसको आज अपनी मेंबरशिप दी है। तो जनता भी जागरूक है, वो देख रही है कौन किसका साथ देता है, कौन कब्जे करवाता है, कौन कब्जे भू माफियाओं से कब्जा वापस लेता है। तो जागरूक समाज है, इसलिए वो पिछले 3 बार से लगातार।
साक्षी जी पिछड़े, दलित, बैकवर्ड, माइनॉरिटीज, ये सब नाराज हैं आपसे, बार बार ये सभी पार्टियां कह रही हैं।
जी देखिए, हमसे कोई नाराज नहीं है, क्योंकि हमारी कोई भी योजना ऐसी नहीं है जिसमें हम किसी प्रकार का भेदभाव करते हैं। हम कोई भी योजना बनाते हैं, वो जो पात्र व्यक्ति है उस तक सीधे उसका लाभ पहुंचाने के हम प्रयास करते हैं। इसीलिए जो अभी हमारा नारा था सबका साथ सबका विकास, सबके प्रयास से सबका विश्वास हमें मिलता है। और ये पूर्ण इसीलिए हो पा रहा है लगातार 2014 से, क्योंकि हम किसी प्रकार का भेदभाव नहीं कर रहे हैं।
कैबिनेट विस्तार की 6 महीने पहले क्या जरूरत है साक्षी जी?
ट्रिपल तलाक पे इतनी राजनीति इन लोगों ने किया, हमने बस ये देखा है कि महिलाओं को सुख
साक्षी जी, इसीलिए मैंने कहा कि यह कड़वी सच्चाई है। मुझे पता है कि आप चर्चा में बैठ के इसको एक्सेप्ट नहीं करेंगे, लेकिन यह कड़वी सच्चाई है। जातीय फैक्टर काम करता है उत्तर प्रदेश के अंदर, तो कम से कम काम करता ही है।
जी बिल्कुल करता है, ये कोई नहीं झुटला सकता।
लेकिन आप मुझे बताएं तो फिर ये कैबिनेट एक्सपेंशन की जरूरत 6 महीने क्यों है साक्षी जी?
लेकिन जब सरकार बन जाने के बाद अगर कोई व्यक्ति, अगर कोई पार्टी अगर किसी प्रकार का भेदभाव नहीं करती तो जनता में भी उसका बदलाव देखने को मिलता है।
साक्षी जी 6 महीने बचा है ना, साक्षी जी 6 महीने बचा है, साक्षी जी 6 महीने बचा है, अब सिर्फ 6 महीने का समय है।
यही कारण है कि लगातार हमको विश्वास बनाई हुई है जनता।
साक्षी जी मुझे ये बताएं कि अगर आप ये कह रही हैं कि आपकी कोई भी स्कीम ऐसी नहीं है जो इन सब के बीच में कहीं कोई डिवाइड करती हो, कैबिनेट एक्सपेंशन की क्या जरूरत पड़ रही है फिर आपको?
जी जी
यही तो दिखाना है ना कि आपका प्रतिनिधित्व सबके लिए है।
लगभग 50 बार तो मीडिया ये विपक्ष ने हमारा एक्सटेंशन करवा दिया है। मुझे लगता है ये मुख्यमंत्री जी का विशेष अधिकार है, उन्हें एक बार इसका प्रयोग करने दीजिए, क्योंकि मीडिया के हिसाब से तो लगभग 50-60 बार ये विस्तार हो चुका है।
<laughs> चलिए ठीक है साक्षी जी, मैं भी यही हूं और आप भी यही हैं, हो सकता है मैं किसी चर्चा में फिर आपके साथ बैठूं, उस दिन भी मैं आपसे यही सवाल पूछूंगा।
चलिए आयुष जी,
ठीक है, चलिए वरुण शंकर जी जवाब दें, समाजवादी पार्टी को लेकर के भी बहुत सवाल उठे हैं यहां पर।
देखिए, सवाल तो बहुत उतरे हैं कि हम लोग जमीन पे नहीं उतरे। तो मैं पहले तो हमारे मित्र सचिन जी हैं, उनको मैं बता दूं कि हमारे पिछले साल जो महासभाएं हुई थी, मथुरा में हुई थी, चित्रकूट में हुई थी, फिर हमारी अलीगढ़ में हुई थी, रामगढ़ में हुई थी, कई जगह पे हमारी महासभाएं हुई थी जहां पे माननीय अखिलेश जी खुद पहुंचे थे। और जहां तक साइकिल रैली की बात है तो चारों तरफ एक एक डिस्ट्रिक्ट में साइकिल रैली हुई थी। आपके जैसे नहीं थे कि ऊपर हवाई जहाज से आए, 2 घंटे पहले लेट पहुंचे, फिर इधर बैठ गए और फिर वापस शिमला चले गए। वो वाली राजनीति हम लोग नहीं कर रहे हैं। देखिए, उत्तर प्रदेश की राजनीति उत्तर प्रदेश से होगी। अब मैं आ जाता हूं bjp पर। bjp में बोला कि इनका तो सबका साथ सबका विकास। आप लखनऊ की हालत देख लीजिए, घुटनों तक तो पानी भरा हुआ है, बिजली इधर तुरंत चली जाती है, किसान मुद्दों पर चर्चा नहीं करना चाहते। अभी इधर सत्र हुआ था, जो विधानसभा सत्र, तो नेता प्रतिपक्ष जी ने सवाल पूछा महंगाई के ऊपर कुछ बोल दीजिए, कोरोना की कमी से कितने लोग मरे उसके ऊपर जवाब दे दीजिए। तो माननीय मुख्यमंत्री जी ने क्या बोला कि इसका दूध पियो, गाय का दूध पियो, भैंस का दूध पियो। उन्होंने सवाल का जवाब नहीं दिया है।
तो ये लोग असल मुद्दों से भागने की कोशिश कर रहे हैं। इनको महंगाई दिखती नहीं। क्या स्वतंत्र देव जी ने नहीं बोला कि महंगाई मुद्दा नहीं है? मैं आज आपके चैनल के माध्यम से साक्षी जी से पूछना चाहता हूं, क्या महंगाई मुद्दा है कि नहीं है? क्या पेट्रोल 100 के ऊपर है, जो इधर 200 के ऊपर not out चल रहा है हमारा ये तेल का दाम, और फिर आप बोल देते हो कि हम लोग सबका साथ सबका विकास कर रहे हैं, फिर आपने उज्ज्वला 2 निकाल दिया।
जिस स्पीच की आप बात कर रहे हैं, अगर आप उसमें पूरा सुनेंगे तो लीडर ऑफ अपोजिशन को जो जवाब दिया था उसमें उन्होंने ये भी
भाई वो कैसे
ये भी बताया था क्या क्या डेवलपमेंट उनके एरिया में हुआ था, वो आपने नहीं देखा।
कमी से?
किसका
साक्षी जी कितने लोग मरे ऑक्सीजन की कमी से?
देखिए, बहसों पे आप लोगों का प्रेम पहले से रहा है, तभी आजम खान की बहस
सवाल पूछा था ऑक्सीजन की कमी से। देखिए मेरा
जुड़वाने के लिए पूरा
सुनवाने के लिए पूरा प्रशासन आप लोग
ऑक्सीजन की कमी से
प्रशासन आप
लगा देते हैं।
कितने लोग मरे?
तो मैं उस चीज पे ध्यान नहीं देना चाहती हूँ।
ऑक्सीजन की कमी से कितने लोग मरे?
मैं बस आपको ये बताना चाहती हूँ, जिस समय आपने ये सवाल वहां पूछवाया गया था, विधानसभा में जब पूछा गया था, तो उस समय पूरा जवाब भी दिया गया था योगी जी के माध्यम से, उस पर भी आपको ध्यान देना चाहिए था।
4 लाख लोगों को नौकरियां दी, उसकी सूची है। साक्षी जी सवाल पूछिए, सवाल हम पूछेंगे, जवाब आप दीजिए। सवाल ये है, एक आंकड़ा दीजिए आप, कितने लोग ऑक्सीजन की कमी से मरे?
उन्होंने सारे डेवलपमेंट के प्रोजेक्ट है
कितने लोग ऑक्सीजन की कमी से मरे?
चलिए वरुण जी, वरुण
वो भी वहां गिनवाए गए।
कितने लोग ऑक्सीजन की कमी से मरे?
शंकर जी, चलिए वरुण शंकर जी, साक्षी जी जवाब नहीं देंगी तो जनता जवाब देगी, क्योंकि इन मुद्दों को लेकर के आप जनता के बीच में तो जा रहे हैं, इन मुद्दों को लेकर के आप जनता के बीच में जा रहे हैं, जनता सबको जवाब दे देगी।
साक्षी जी कितने लोग ऑक्सीजन की कमी से मरे? लोग मर रहे थे इधर, तो शमशान घाट में जगह नहीं मिल रही थी।
लेकिन मुझे ये बताएं ना, क्योंकि जो मुद्दे आप यहां पर गिना रहे हैं वही मुद्दे अभी सचिन जी भी गिनाएंगे, वही मुद्दे अभी उमाशंकर जी भी गिनाएंगे, वही मुद्दे यहां पर सौरभ जी भी गिनवाएंगे। सवाल इस बात का है कि फिर आपको जनता क्यों एड्रेस करेगी?
मैं बताता हूँ, देखिए हमारे पास, हमने अपनी सरकार में,
क्योंकि उनके साथ भी बहुत लोग हैं, उनका अपना वोट बैंक है, वो उनको भी एड्रेस करेंगे। कांग्रेस पार्टी कह रही कि आप लोग विपक्ष की भूमिका में नहीं थे, अब तो वो विपक्ष की भूमिका में आ चुके हैं, इसलिए उनको जनता एड्रेस करेगी। आप पर भरोसा क्यों करेंगे?
मैं बताता हूँ,
क्योंकि मुद्दे तो सबके समान है ना, महंगाई, बेरोजगारी, भ्रष्टाचार, कोरोना, इन्होंने जो नहीं किया, वो सारे मुद्दे सारी पार्टियों के समान है, आप पर क्यों भरोसा करेंगे?
हमारे पास समाजवादी पार्टी जब आई थी तो एक विजन के साथ आई थी, और हम लोगों ने जो काम किया मैं आपको एक चुटकी में गिना सकता हूं। चाहे 108 एम्बुलेंस हो, लखनऊ आगरा एक्सप्रेसवे हो, ये बुंदेलखंड जो हमने एक्सप्रेसवे इसका शुरुआत हमने की थी, सारे टेंडर हमने क्लियर किए थे। फिर 100 नंबर जो डायल था जिसमें 15 मिनट के अंदर एम्बुलेंस वो पुलिस अवस्था पहुंच जाए, वो हमने की थी। 1090 जो वुमेन हेल्पलाइन थी वो हमने की थी। कन्या विद्यादान वो हमने किया था।
हम्म हम्म
लैपटॉप वितरण वो हमने किया था। हमारे पास काम गिनाने को बहुत है, और भाजपा के पास अभी तक ये नहीं पता मेट्रो कहां
हम्म
आयुष जी 30 सेकंड दे दीजिए मुझे भी।
शुरू हुई। लखनऊ में मेट्रो शुरू हुई, हमने लखनऊ में मेट्रो शुरू कराई, नोएडा में मेट्रो करवाई, इन्होंने अभी तक 5 साल में एक मेट्रो नहीं शुरू
हम्म
आयुष जी
कर पाए, और बुलेट ट्रेन चलाते हैं।
हम्म
अभी फिर बोल दिया बुलेट ट्रेन। मुझे बताइए कितना झूठ बोलेंगे? मतलब रंगीन कपड़े पहन के एकदम सफेद झूठ बोला जा रहा है, और यही अब हालत हो गई है। अब जनता के ऊपर अब व्हाइट वॉश नहीं कर सकते, अब जनता को सब दिख रहा है। और मिडिल क्लास इंसान जो नोटबंदी के बाद से अर्थव्यवस्था की हालत है, उसमें जितना पूरा मिडिल क्लास है वो पूरा।
हम्म चलिए ठीक है, चलिए अब वो तो जनता ही एड्रेस करेगी ना, इसीलिए मैंने पूछा ना कि जनता को बताना तो पड़ेगा ना ये बात। उमाशंकर जी, सवाल मेरा आपसे भी यही है, क्योंकि एक तरफ अखिलेश जी का चेहरा, एक तरफ योगी आदित्यनाथ जी का चेहरा, एक तरफ प्रियंका गांधी जी का चेहरा, और एक तरफ हम लोग देख रहे हैं कि आप लोग पार्टियों का गठबंधन कर रहे हैं। चेहरा किसको बताएंगे, आइडियोलॉजी क्या बताएंगे? क्योंकि आपकी अलग आइडियोलॉजी, ओवैसी जी की अलग आइडियोलॉजी, चंद्रशेखर जी की अलग आइडियोलॉजी, एक प्लेटफॉर्म पर कैसे आएंगे और जनता को कैसे कन्विंस करेंगे? कोई कंफ्यूजन की स्थिति ना हो जाए जनता के बीच में।
देखिए आयुष जी, चेहरे की बात आप करते हैं तो भाजपा के मित्र से पूछे कि 2017 में किसका चेहरा था? केशव प्रसाद मौर्य का चेहरा था, लेकिन लाया किसको गया? योगी बाबा को लाया गया जो है।
योगी जी है ही नहीं।
तो इस बात को आप भूल दीजिए, किसका चेहरा रहेगा वो छोड़ दीजिए।
अरे उमाशंकर जी, वो तो हर चुनाव मोदी के चेहरे पर भी लड़ लेते हैं, उनके पास तो प्रधानमंत्री का भी चेहरा है, वो तो इस बार भी चेहरा ना घोषित करें तब भी कह देंगे कि हमने मोदी के नेतृत्व में लड़ लिया।
आइडियोलॉजी की बात करते हैं तो हम जो अति पिछड़ा है, जो मुसलमान में जो पिछड़ गया है भागीदारी में, हम उसके हिस्सेदारी की बात करते हैं। जो दलित में पिछड़ गया है उसके हिस्सेदारी की बात करते हैं।
एक सर्वमान्य चेहरा तो बताना पड़ेगा ना उमाशंकर राजभर जी।
तो आइडियोलॉजी सब सेम है, आइडियोलॉजी में कोई फर्क नहीं विचारधारा में है। और चेहरे की बात मैंने कहा कि जो पिछड़ों के साथ इन्होंने अन्याय किया है भाजपा के
उमाशंकर राजभर जी, ये कहने से काम नहीं चलेगा, उनके पास अखिलेश जी का चेहरा है, ये प्रियंका जी के चेहरे को आगे कर देंगे। आप मुझे बताएं, एक चेहरा तो बताना पड़ेगा ना कोई।
आप कल्याण सिंह, आयुष जी का कल्याण सिंह के बारे में बता दें इनको जो है कि जब कल्याण सिंह पिछड़ों के नेता थे, कितने दिग्गज नेता थे, लेकिन उनके ऊपर यही बीजेपी के लोगों ने क्या क्या आरोप नहीं लगाया।
ओपी राजभर जी का चेहरा है, ओपी राजभर जी का चेहरा है क्या? उमाशंकर राजभर जी, ओपी राजभर जी का चेहरा है क्या? ओपी राजभर जी का चेहरा है क्या, या ओवैसी जी का चेहरा है?
एक लखनऊ की पूर्व मेयर थी, उनके बारे में क्या क्या आरोप आज जो है नहीं है, उनको मैं श्रद्धांजलि देता हूँ, लेकिन क्या क्या आरोप भाजपा के लोगों ने नहीं लगाया उस नेता के ऊपर, और जाते जाते उस नेता को पार्टी से निकाला गया और उस नेता के बारे में गुणगान कर रहे हैं।
चलिए उमाशंकर जी, आज भारतीय जनता पार्टी बहुत बुरी लग रही भाई, 2017 से पहले आपको नहीं लगती थी, 2017 में आप इन्हीं के साथ चुनाव लड़े थे, ठीक है।
तो पिछड़ों का तो कितना अपमान कर रहे हैं। आप देखे होंगे बीच में वीडियो वायरल हुआ था कि योगी बाबा बैठे हैं, राजनाथ सिंह सोफे बैठे हैं, लेकिन स्वतंत्र देव सिंह को चेयर पे बैठा, प्लास्टिक के चेयर पे बैठाया जाता है।
अब 2017 के बाद ज्ञान चक्षु खुल गए तो मैं कुछ नहीं कर सकता हूं। सचिन जी, सचिन जी, सचिन जी, ठीक है, चलिए सचिन जी, सचिन जी जवाब दें बहुत जल्दी से, आप कुछ कहना चाह रहे थे।
यही पिछड़ों का सम्मान है। यह जो सबके सम्मान सबके विकास की बात करते हैं तो यही सबका सम्मान है कि पिछड़ों का यह कितना सम्मान करते हैं, यही केवल बता दे भाजपा के मेरे मित्र जो है, तो यह पिछड़ों को हमेशा अपमान किए हैं, अति पिछड़ा एकदम उनसे नाराज है।
चलिए उमाशंकर जी, उमाशंकर जी, समय मेरे पास बहुत कम है, ठीक है, ठीक है, एक चेहरा तो बताना पड़ेगा भाई। ओपी राजभर जी का चेहरा बताएं, किसी का चेहरा बताएं, ठीक है। सचिन जी, सचिन जी, सचिन जी, ठीक है,
तो हमारा नेता इस बात को ध्यान
उमा शंकर जी
उमाशंकर जी हो गया, उमाशंकर जी हो गया, सचिन जी, सचिन जी,
रखिए, 4.5 साल में जब से सत्ता से अपना ध्यान रखिएगा, हमारा नेता माननीय ओम प्रकाश राजभर जी सड़क से लेकर के सदन तक इस अल्पपिछड़े की, इस मुसलमान की, इस
देखिए आयुष जी, उमाशंकर जी एक मिनट रुक जाइए, उमाशंकर जी एक मिनट रुक जाइए, मेरा निवेदन है उमाशंकर जी, अरे रुक जाइए,
अरे ठीक है भाई, उमाशंकर राजभर जी,
दलित की आवाज हमेशा बुलंद किए हैं। तो महंगाई के
रुक जाइए उमाशंकर जी,
उमाशंकर राजभर जी ठीक है भाई, तो मैं पूछ रहा था ना, एक सर्वमान्य चेहरा बता दे, ओपी राजभर जी हैं एक चेहरा और उनके पीछे सारे चेहरे मैं मान जाऊंगा, ठीक है उमाशंकर राजभर जी, अब और लोगों को बोल लेने दे।
खिलाफ हो चाहे बेरोजगार के खिलाफ हो, उतनी आवाज कोई बुलंद नहीं किया हो जितना माननीय नेता ओम प्रकाश राजभर ने बुलंद किया है। इस बात को ध्यान रखिए, जनता हर बात को समझ रही है। अभी देखिए 4 दिन पहले आगरा में शराब से लोग मर गए, उसके ऊपर ध्यान नहीं जाएगा।
उमाशंकर राजभर जी, उमाशंकर राजभर जी, उमाशंकर राजभर जी,
जून में अलीगढ़ में 12-15 लोग शराब से मर गए, उसके ऊपर ध्यान नहीं जाएगा।
अरे उमा शंकर जी अभी चुनाव के बाद भारतीय जनता पार्टी के गोद में बैठ जाएंगे, आप काहे इतना बौखला गए हैं?
लेकिन आप महंगाई की ये सब बातें भाजपा के मित्र से मत पूछिए जो है, वो सबका साथ सबका विकास की बात करते हैं।
चलिए ठीक है, अब आप लोग इसी आरोप प्रत्यारोप के बीच में मैं चर्चा यही समाप्त करूंगा। बहुत शुक्रिया आप सभी का अपना समय निकालने के लिए, चर्चा का हिस्सा बनने के लिए। हालांकि थर्ड फ्रंट की सुगबुगाहट जरूर तेज हो गई है, लेकिन हां, सवाल इस बात का भी रहेगा कि आखिर थर्ड फ्रंट का जो चेहरा है वो कौन होगा, क्योंकि जनता आखिर चेहरा भी तो देखेगी और आइडियोलॉजी भी पूछेगी। अब देखना यह है कि थर्ड फ्रंट की सुगबुगाहट के बीच में वो चेहरा क्या होगा, ये भी थर्ड फ्रंट क्या स्पष्ट कर पाता है या फिर नहीं। आज Badi Behas में मेरे साथ फिलहाल इतना ही।